नमस्कार, यह वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए उपयोगी है जो बीए फर्स्ट ईयर में महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी के किसी कॉलेज में रेगुलर स्टूडेंट के रूप में पढ़ाई कर रहे हैं। तो राजनीति विज्ञान के जो छात्र हैं उन छात्रों के लिए फ़र्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर में उसकी किस प्रकार उनकी परीक्षा होने वाली है उसके बारे में इस वीडियो में जानकारी दी गई है। वीडियो बहुत सामान्य जानकारी वाला है। अगर आपको इसमें और जानना है कि कौन सी किताबें पढ़ें, राजनीति विज्ञान के लिए कौन सा मैटर तैयार करें, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। कोशिश की जाएगी आपके प्रश्नों के उत्तर सही तरीके से दिए जा सकें। जो पेपर पैटर्न होगा सेमेस्टर सिस्टम का, जैसा कि आप सबको विदित है कि महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर ने इसी सेशन से सेमेस्टर सिस्टम लागू कर दिया गया है, अर्थात एक साल में दो बार परीक्षाएं होंगी। तो इसमें एक न्यूज़पेपर कटिंग है, MGSU पहली बार ओएमआर सीट से करवाएगा परीक्षा। तो जो फ़र्स्ट सेमेस्टर के विद्यार्थी हैं, जो रेगुलर स्टूडेंट हैं और इस वर्ष फ़र्स्ट सेमेस्टर में अभी अध्ययनरत हैं, उनके लिए ओएमआर सीट से MCQ based, multiple choice question based परीक्षा करवाने की यूनिवर्सिटी की योजना है। तो इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से आपके फ़र्स्ट सेमेस्टर की परीक्षाएँ होंगी। सेमेस्टर फर्स्ट में मल्टीपल चॉइस आधारित प्रश्नों के आधार पर परीक्षाएँ करवाने का निर्णय लिया गया है। तो इसमें आगे जानते हैं किस प्रकार हमारा सिलेबस होगा, किस प्रकार हमारी स्कीम होगी। सेमेस्टर सिस्टम में जो फ़र्स्ट सेमेस्टर है उसमें आपके OMR Pattern लागू किया जाएगा। फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स को OMR Pattern पर आधारित MCQ, MCQ based exam देनी होगी। इसमें एक पेपर होगा, उसमें प्रश्न होंगे तथा उसके उत्तर आपको ओएमआर में ए बी सी डी इस प्रकार के विकल्प आपको भर कर आने हैं। ये OMR Pattern है तथा सेकंड सेमेस्टर में आपकी डिस्क्रिप्टिव परीक्षा होगी। तो सेमेस्टर फर्स्ट में राजनीति विज्ञान के प्रथम प्रश्न पत्र का नाम होगा foundation of political science first, और जो सेकंड पेपर है उसका नाम होगा इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स। और इसी प्रकार इसका जो सेकंड पार्ट होगा foundation of political science second, ये सेमेस्टर सेकंड में होगा। और जो फ़र्स्ट सेमेस्टर का सेकंड पेपर था उसका second part Indian political thinker second है, वो सेमेस्टर सेकंड में पूछा जाएगा। दो पेपर होंगे राजनीति विज्ञान के, दोनों ही साठ-साठ अंक के होंगे। तीस अंकों का आपका आंतरिक मूल्यांकन होगा, कॉलेज से आपको मार्क्स दिए जाएंगे। फ़र्स्ट सेमेस्टर में थर्टी मार्क्स और सेकंड सेमेस्टर में भी थर्टी मार्क्स। और जो टोटल परीक्षा होगी फ़र्स्ट सेमेस्टर में वो आपके वन हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स की होगी।
एक सब्जेक्ट में यानी Political Science में। सेमेस्टर फर्स्ट, सेमेस्टर फर्स्ट में अभी तक जारी गाइडलाइन के अनुसार यूनिवर्सिटी का जो पैटर्न होगा वो OMR बेस्ड होगा, OMR सीट बेस्ड, जिसमें एक पेपर जिसमें आपको 100 या 120 या जो भी यूनिवर्सिटी की गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उनको हमें एक OMR सीट में गोले भरने होते हैं। MCQ आधारित प्रश्न होंगे, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। ऐसे प्रश्न जो ABCD या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं वो MCQ कहलाते हैं, वो पूछे जाएंगे। Objective questions, number of questions कितने होंगे ये पूरी तरीके से यूनिवर्सिटी पर निर्भर करता है। मार्किंग, मार्किंग तो आपकी OMR सीट की मार्किंग कंप्यूटर बेस्ड होती है, तो कंप्यूटर से बहुत जल्दी रिजल्ट आएगा। और अभी इसके बारे में यूनिवर्सिटी का फाइनल जो ऑर्डर है वो आना शेष है। फर्स्ट पेपर जो आपका होगा सेमेस्टर फर्स्ट में वो होगा foundations of political science first, ये आपका फर्स्ट पेपर होगा। और जो सेकंड पेपर होगा वो होगा इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स फर्स्ट। इसी प्रकार के नाम सेमेस्टर सेकंड में रखे गए हैं, वहाँ पर इनके लिए दोनों के सेकंड हो जाएंगे, foundations of political science second and Indian political thinkers second. इस प्रकार की आपकी OMR सीट होगी। ये एक नमूना है OMR सीट का कि OMR सीट में ऐसे प्रश्नों के 1 2 3 4 ऐसे टोटल आपके 120 हो सकते हैं या 60 हो सकते हैं। तो ये 60 क्वेश्चन के लिए OMR है और इसके कई मॉडल हैं। एक OMR का यह मॉडल है जिसमें भी आपके टोटल क्वेश्चन है वो 60 का मॉडल यहाँ पर दिया हुआ है। ये इस प्रकार का एक पेपर जो आपको मिलेगा और उस पेपर में जो भी प्रश्न होगा उस प्रश्न का मान लो आपको उत्तर लग रहा हो कि प्रश्न नंबर 14 का उत्तर 2 है, तो आपको यहाँ पर प्रश्न नंबर 14 करके और फिर यहाँ पर ये जो गोला है इसको पूरा ऐसे करना है। तो ये आपका OMR सीट भरने का तरीका हो गया। यहाँ पर रोल नंबर लिखे जाएंगे और यहाँ पर जिस प्रकार आपके यूनिवर्सिटी में OMR सीट आएगी उसके अकॉर्डिंग आपके रोल नंबर, आपके सिग्नेचर जो भी है। तो ये OMR सीट है और ये पेपर होगा। पेपर में जितने प्रश्न होंगे 60 या 120, जिस प्रकार भी यूनिवर्सिटी निर्धारित करेगी उसके अकॉर्डिंग आपके OMR सीट में उतने ही प्रश्नों के लिए खाली स्थान आएंगे। अब तक ये माना जा रहा है कि 60 प्रश्नों का फर्स्ट पेपर और 60 प्रश्नों का सेकंड पेपर और 30 मार्क्स होंगे आपके इंटरनल असेसमेंट के, यानी कॉलेज द्वारा दिए जाएंगे। तो ये टोटल हो गया आपके 150 मार्क्स। तो एक सब्जेक्ट आपका 150 मार्क्स का, इसी प्रकार आपका सेकंड सब्जेक्ट और इसी प्रकार आपका थर्ड सब्जेक्ट। सेमेस्टर फर्स्ट में पेपर फर्स्ट जो होगा उसमें आपके यूनिट फर्स्ट में राजनीति विज्ञान का अर्थ, नाम विभेद और क्षेत्र, इसके साथ साथ राजनीति विज्ञान का परंपरागत और आधुनिक दृष्टिकोण तथा राजनीति विज्ञान का अन्य समाज विज्ञानों के साथ संबंध और उसमें कौन-कौन से अन्य सामाजिक विज्ञान सम्मिलित किए गए हैं, अर्थशास्त्र, इतिहास एवं समाजशास्त्र। ये आपके यूनिट फर्स्ट में सिलेबस दिया हुआ है। यूनिट सेकंड में राज्य उत्पत्ति के सिद्धांत, जिसमें दैवीय उत्पत्ति, सामाजिक समझौता, विकासवादी सिद्धांत और मार्क्सवादी सिद्धांत, ये यूनिट सेकंड में कवर किया गया है। यूनिट थर्ड में राज्य की प्रकृति, राज्य की ऑर्गेनिक थियरी यानी सावयव सिद्धांत, आंगिक सिद्धांत, लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा, संप्रभुता जिसमें एकत्ववादी और बहुलवादी सिद्धांतों को इंक्लूड किया गया है। यूनिट फोर में मूल अवधारणाएं जिसमें व्यवहारवाद, उत्तर व्यवहारवाद, शक्ति, सत्ता और वैधता की अवधारणाओं को सम्मिलित किया गया है। यूनिट फाइव में संकल्पनाएं जिसमें अधिकार, स्वतंत्रता, समानता, न्याय और कानून, ये यूनिट फाइव में इंक्लूड किया गया है। तो ये सेमेस्टर फर्स्ट का पेपर फर्स्ट होगा। सेमेस्टर फर्स्ट का पेपर सेकंड जो होगा जिसमें पॉलिटिकल थिंकर्स हैं, उसमें यूनिट फर्स्ट में मनु के विचार, यूनिट सेकंड में कौटिल्य और शुक्र के विचार, यूनिट थर्ड में राजा राम मोहन राय और स्वामी दयानंद सरस्वती के विचार, यूनिट फोर्थ में स्वामी विवेकानंद और गोपाल कृष्ण गोखले के विचार और यूनिट फिफ्थ में बाल गंगाधर तिलक और दादा भाई नौरोजी के विचार सम्मिलित किए गए हैं। इसी प्रकार सेमेस्टर सेकंड में जो दो पेपर होंगे उसमें पहला पेपर है आपके फाउंडेशन ऑफ Political Science और दूसरा पेपर है इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स सेकंड। जो ये सेमेस्टर सेकंड शुरू होगा उसकी शुरुआत होगी फ़र्स्ट सेमेस्टर के रिजल्ट के बाद। इसमें आपके डिस्क्रिप्टिव पैटर्न से परीक्षा ली जाएगी। डिस्क्रिप्टिव पैटर्न का मतलब है कि यहाँ पर आपके O M R based, M C Q based परीक्षा नहीं होगी। इसमें आपको उत्तर वही 20 शब्दों में, 50 शब्दों में और 500, 200 जो भी यूनिवर्सिटी के पैटर्न के अकॉर्डिंग होगा उसके अकॉर्डिंग आपको उनका उत्तर दिया जाना है। तो ये डिस्क्रिप्टिव पैटर्न इस प्रकार का होता है। इसमें यूनिवर्सिटी का डिसीजन है, यही फाइनल होगा। यूनिवर्सिटी ने सेमेस्टर सिस्टम को इसी सत्र से लागू किया है, इसलिए कुछ समय लग रहा है। ओड सेमेस्टर को ओएमआर से तथा इवन सेमेस्टर को डिस्क्रिप्टिव परीक्षा के माध्यम से करवाए जाने का निर्णय हुआ है। अब आप लोग बीए में स्टडी कर रहे हैं तो फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर, तीनों ईयर में एक सेमेस्टर फर्स्ट होता है, यहाँ पर सेमेस्टर सेकंड और जो सेकंड ईयर में होगा उसके सेमेस्टर थर्ड और सेमेस्टर फोर्थ, और जो थर्ड ईयर में होगा उसके लिए semester fifth and semester sixth. जो भी ओड सेमेस्टर होते हैं, पहला, तीसरा और पांचवा, उसमें OMR Pattern से, और जो इवन सेमेस्टर होंगे जिसमें दूसरा, चौथा और छठा है, इनमें डिस्क्रिप्टिव पैटर्न से। लेकिन ये अभी तक विचार है, इसमें सारा का सारा डिसीजन है वो यूनिवर्सिटी का ही फाइनल होगा। सेमेस्टर सेकंड की जो स्कीम है वो सेमेस्टर फर्स्ट से अलग है। फर्स्ट में OMR Pattern था, लेकिन सेकंड सेमेस्टर है उसकी स्कीम थोड़ी सी अलग है। उसको जान लेते हैं कि इसमें आपका जो पेपर होगा उसमें सेक्शन ए, सेक्शन बी तथा सेक्शन सी, तीन सेक्शन होंगे। Section A, section B, section C. Section A 10 marks का होगा, सेक्शन बी 20 मार्क्स का होगा और सेक्शन सी 30 मार्क्स का होगा। सेक्शन ए में 10 प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, तो टोटल 10 मार्क्स हो गए। जो सेक्शन बी होगा उसमें 5 प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न 4 अंक का होगा, तो 5 प्रश्न टोटल 20 मार्क्स के हो गए। और सेक्शन सी 5 प्रश्न होंगे, इसमें प्रत्येक प्रश्न 10 अंक का होगा, लेकिन आपको 3 ही अटेम्प्ट करने हैं। 5 में से 3 प्रश्न 30 मार्क्स के होंगे, प्रत्येक प्रश्न 10 मार्क्स का होगा, तो ये टोटल आपके 60 मार्क्स हो गए, 30, 20 एंड 10। और इसमें से 36% मार्क्स आपको पास होने के लिए लाने पड़ेंगे in theory and in internal separately. Semester second के लिए ये ध्यान रखें कि ये सेमेस्टर फर्स्ट की परीक्षा के बाद ही लागू होगा। सेमेस्टर सेकंड का पेपर फर्स्ट, यूनिट फर्स्ट में प्रजातंत्र और अधिनायक तंत्र तथा शासन प्रणालियां, जिसमें संसदीय और अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली को इंक्लूड किया गया है। यूनिट सेकंड में राजनीतिक दल और दबाव समूह है, इसको सम्मिलित किया गया है। यूनिट थर्ड में अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व की अवधारणा और आनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली। यूनिट फोर में सरकार के अंग और उनके कार्य समकालीन प्रवृत्तियों के संदर्भ में। और यूनिट फिफ्थ जो है उसमें शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत, गुड गवर्नेंस और ग्लोबलाइजेशन को इंक्लूड किया गया है। सेमेस्टर सेकंड का जो पेपर सेकंड होगा उसमें राजनीतिक विचारकों में यूनिट फर्स्ट में मोहनदास करमचंद गांधी के विचार, यूनिट सेकंड में जवाहरलाल नेहरू के विचार, यूनिट थर्ड में एम एन रॉय के विचार, यूनिट फोर्थ में जयप्रकाश नारायण के विचार तथा यूनिट फिफ्थ में डॉक्टर बी आर अंबेडकर के राजनीतिक विचारों को जगह मिली है। ये आपके सेमेस्टर सेकंड का पेपर सेकंड होगा। ध्यान रखें, सेमेस्टर फर्स्ट आपके लिए OMR Pattern से होगा इसकी परीक्षाएं होंगी और इसका रिजल्ट आने के बाद ही आपको सेमेस्टर सेकंड की पढ़ाई जारी रखनी है। तो ये ध्यान रखें, सेमेस्टर सेकंड में आपकी डिस्क्रिप्टिव परीक्षा होगी तथा सेमेस्टर फर्स्ट में आपकी O M R based M C Q पूछे जाएंगे। और इसमें अपने आप को अपडेटेड रखें, इन्फॉर्म्ड रखें, क्योंकि यूनिवर्सिटी बार-बार जो आदेश निकालेगी उसमें से आपको ये ध्यान रखना है कि हमें किस प्रकार से पेपर करना है। अंतिम निर्देश यूनिवर्सिटी के ही माने जाएंगे। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड या अन्य किसी कंटेंट से रिलेटेड कोई शंका अगर आपके मन में हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। कोशिश की जाएगी कि आपके जो भी प्रश्न होंगे उनके जो उत्तर हैं वो अच्छी तरीके से दिए जा सकें। धन्यवाद।